दोस्तों आपका स्वागत है सागर टेक शो के एक नए एपिसोड में। मुझसे बोलते हैं सागर भाई सस्ते कंप्यूटर बनाते हो, सात हजार का बनाते हो, पांच हजार का बनाते हो, कुछ गेमर्स के लिए बनाओ, कुछ महंगा बनाओ। अरे तो ये क्या है? <laughs> ये है मेरा नया gaming pc जो कि मैंने खुद अपने हाथों से घर में बिल्ड किया है। तो जरा दिखाइए, आप थोड़ा पास आइए और ये दिखाइए इसके क्या क्या कंपोनेंट आप देख सकते हैं। वाटर कूल्ड है, पहले मैंने सोचा था इसमें एयर कूलर लगाऊंगा बट वो बहुत बड़ा था, उसका पूरा सीन बताऊंगा मैं क्या हुआ। ये इसके रेडिएटर्स हैं, एक्सपीजी के दो रैम हैं, एसएसडी लगी हुई है, हार्ड डिस्क भी लगी हुई है और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। वाटर कूल्ड है, सब एडवांस्ड है, आरजीबी फीचर है इसमें, सब आरजीबी वगैरह आप मुझे दिखाइए। तो मैंने प्रॉब्लम क्या क्या आई देखो भाई, पहले मैंने सोचा था कि मैं ये वाला एयर कूलर इस्तेमाल करूंगा, पर ये एयर कूलर बहुत बड़ा है, जायंट है ये, और मेरे पास जो मैंने मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है वो माइक्रो एटीएक्स यूज किया है, और उसमें इसके ऊपर लगाना फिर ग्राफिक्स कार्ड लगाना बहुत मुश्किल काम है और बहुत अच्छा भी नहीं लगेगा पूरा, तो मदरबोर्ड तो यही कवर कर लेगा। ये जायंट एयर कूलर है तो मैंने इसको छोड़ दिया। मैंने सोचा मैं इसको अपने कंप्यूटर को वाटर कूल्ड बनाऊंगा, तो मैंने डीप कूल का इसमें एक वाटर कूलर लगाया है। एक्सपीजी की एसएसडी है, एक्सपीजी के दो रैम है, आठ आठ जीबी की स्टिक्स हैं दो। आ, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कौन से कौन से कंपोनेंट है। सीपीयू कौन सा है, सबसे बड़ा सवाल। देखो भाई, सबसे पहले मैं आप सीपीयू की बात करूंगा। जो इसका प्रोसेसर है वो मैंने एएमडी सेलेक्ट नहीं किया, इंटेल मेरे को ज़्यादा मतलब सुंदर लगता है, इंटेल का ही फ़ैन हूँ मैं। स्टार्टिंग में मेरा पहला कंप्यूटर इंटेल का था, so Intel Intel i five eleventh generation eleven six zero zero K unlocked है, ये सब आप देख सकते हो। एल जी ए के बारह सौ स्लॉट में लगता है, ये सॉकेट में लगता है। I five eleven six hundred K unlocked है, ओवरक्लॉक वगैरह आप कर सकते हो। वाटर कूल्ड है तो आप ओवरक्लॉक इजीली कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। L G A one two zero zero socket पे लगता है, तो ये इसका प्रोसेसर है आई फाइव। अब जो लोग बोलते हैं सागर भाई गेम खेलते हो तो पीसी तो नया ले लो, तो ये मैंने इसलिए ले लिया है। अब इसमें अच्छे अच्छे गेम खेलूंगा मैं। इलेवन जनरेशन आई फाइव। चलो दूसरा मैं रैम की बात करूं तो यहाँ पर ये रैम है, गेमिंग रैम है, आठ जी बी की दो स्टिक्स हैं, ठीक है। बत्तीस जीरो जीरो एम एच जेड की इसमें फ्रिक्वेंसी है इसकी, D D R four RAM है, गेमिंग के जो भी होते हैं, एक्सपीजी का है, डी थर्टी वाला रैम है ये, आ, ऐसे दो स्टिक्स हैं, ठीक है। मदरबोर्ड की बात करें तो एम एस आई का मैंने B five six zero M A pro use किया है। हालांकि ये एक बिजनेस ग्रेड का मदरबोर्ड है, बस इसमें छोटा है, माइक्रो एटीएक्स फॉर्म फैक्टर आप देख सकते हो, बट मेरे लिए ये इफिशियंट है, बढ़िया है, एकदम मस्त छोटा सा है, माइक्रो एटीएक्स है, तो बड़ा वाला एटीएक्स भी ले सकता था मैं, पर माइक्रो एटीएक्स लगाया, सही है। इसमें दो स्लॉट मिलते हैं आपको, ज़्यादा चार स्लॉट नहीं मिलते हैं रैम के, दो स्लॉट मिलते हैं, मोर देन इनफ है मेरे लिए। सोलह G B RAM is good, सोलह जी बी रैम है इसमें, मैं आपको बता दूँ।
ये जो XPG की लग रही है यहाँ पर, ये SSD है 500 GB की और 500 GB की इसमें मैंने हार्ड डिस्क लगाई है, तो इसका डुअल कॉम्बिनेशन है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह है मैं इसमें XPG पे डालूंगा क्योंकि बूट टाइम इंक्रीज हो जाता है अगर आप SSD यूज़ करते हैं। ओके, अब बात करते हैं इस कंप्यूटर के सबसे बड़े हाईलाइट की, जो कि है वाटर कूल्ड। ये ट्यूबिंग है, ये वाटर कूलर है, इसका रेडिएटर वगैरह फैन वगैरह है। तो 250, 240 mm वाला वाटर कूलर है, जो कि इसका कैबिनेट के बारे में बात करूं तो कैबिनेट का A N T A N T E sports का कैबिनेट है ये, ए जी वन थ्री ज़ीरो, पता नहीं बहुत बजट वाला है, दो तीन हज़ार का है ये। अब बात करते हैं एयर कूलर, वाटर कूलर की, जो ए आई ओ बी बोलते हैं, ऑल इन वन बोलते हैं इसको। ये गैमेक्स एल टू फोर्टी टी है, वाटर कूलर है ये, दो सौ चालीस M M liquid cooler with L E D fan. एक कलर की एलईडी की फैन के साथ आता है, इसमें आरजीबी नहीं मिली तो ठीक है, मेरे को बजट में मिल गया, पाँच छः हज़ार का आता है ये। तो वाटर कूलर ये वाला लगाया है मैंने। बात करें पावर सप्लाई की, देखो भाई ग्राफिक्स कार्ड मैंने अभी खरीदा नहीं है इसके लिए, क्योंकि मेरे पास जो पुराने कंप्यूटर में एक ठीक ठाक ग्राफिक्स कार्ड है तो वो मैं इसे लगा दूंगा इसके पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट में। पीसीआई 4.0 है इसमें, बट वो तो पीसीआई शायद 3 है, बट चलेगा। ये क्रॉसहेयर का मेरे को पावर सप्लाई मैंने लिया है, ये 600 वॉट है मेरे ख्याल से, मोर देन इनफ है। इसकी जो पावर पावर रिक्वायरमेंट है मैंने काउंट की थी तो शायद 300 वॉट के आसपास लेता है, क्योंकि जो ग्राफिक्स कार्ड इसमें लगाने वाला हूँ मैं 1050 Ti, वो जो है बहुत मतलब इसके पीसीआई से ही पावर लेता है, अलग से उसको पावर देने की जरूरत नहीं पड़ती। इसके प्रोसेसर की भी मैंने टीडीपी वगैरह पावर वगैरह सब देख ली, तो मोर देन इनफ है, मेरे को इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो गाइज ये मेरी गेमिंग बिल्ड है। अब इसके बाद इसका मैं रिव्यू करूंगा। देखो इसका ये स्टार्टिंग में बूट हो गया, ये सब दिखा रहा है, ये सब दिखा रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम डाला नहीं है इसमें। अब इसका जो कैबिनेट का कवर मिलता है वो बहुत प्यारा मिलता है। इसका कैबिनेट का कवर जो मिलता है वो मिलता है ऐसा शीशे का, तो अब इसकी पन्नी नहीं निकाली है तो ये शीशे का इसके ऊपर लग जाएगा एंड मेरा कंप्यूटर रेडी हो जाएगा। फिर मैं गेम वगैरह खेलूंगा अगर आप इसकी परफॉर्मेंस चाहते हो। अब देखो भाई इसके बाद मैं रिव्यू बनाऊंगा इसका और मैं डिटेल में। ये मैंने खुद अपने हाथों से बनाया, तो जब कोई चीज़ आप खुद हाथों से बनाते हो तो उसका जो ब्यूटी होती है, उसकी जो खुशी होती है, उसका कोई ठिकाना नहीं होता मेरे भाई, ठीक है। तो अब ये मैंने कैसे बनाया इसकी वीडियो भी इसके बाद में डाल दूंगा मैं, आप देखोगे सागर भाई ने कितने मजे लेते लेते कैसे कैसे बनाया है फन के लिए जस्ट। सो, ये मेरी गेमिंग बिल्ड है, इसकी पूरी डिटेल्ड वीडियो बहुत जल्दी आएगी, कौन सा पार्ट कितने रुपए का पड़ा और क्या क्या मेरे को कितना खर्च करना पड़ा इसमें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप देख रहे थे सागर टेक शो अभिषेक सागर के साथ Technical Sagar यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं, आसान भाषा में इथिकल HACKING सिखा देंगे, जरूर चेक करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ऐसे ही हार्डकोर टेक्नोलॉजी वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.